वो बॉलीवुड एक्ट्रेस जिनसे रतन टाटा को हुआ प्यार छियासी की उम्र में दुनिया को अलविदा कहने वाले बिजनेसमैन रतन टाटा को चार बार प्यार हुआ। वहीं उनका नाम एक बॉलीवुड एक्ट्रेस से भी जुड़ा। दिग्गज बिजनेसमैन रतन टाटा ने छियासी साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया है, लेकिन वह लोगों के दिलों में कभी ना मिटने वाली छाप छोड़ गए हैं। उनके प्रोफेशनल लाइफ जितनी चर्चा में रही उतनी ही पर्सनल लाइफ के बारे में भी लोग ज़्यादातर जानते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि रतन टाटा एक बॉलीवुड एक्ट्रेस को डेट कर चुके हैं? वह साठ के दशक की सुपरस्टार रह चुकी हैं। इतना ही नहीं, उनके शो में रतन टाटा पहुंचे थे और बात करते हुए नजर आए थे। जी हाँ, वह और कोई नहीं एक्ट्रेस simi garewal हैं, जिन्होंने 2011 में टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए एक इंटरव्यू में रतन टाटा को डेट करने की बात कबूल की थी। उन्होंने कहा, वह परफेक्शन है, उनमें ह्यूमर की भावना है, वह विनम्र हैं और एक बेहतरीन सज्जन व्यक्ति हैं। पैसा कभी भी उनकी प्रेरणा शक्ति नहीं रहा। हालांकि उनका रोमांस शादी तक नहीं पहुंचा, लेकिन दोनों करीबी दोस्त बने रहे। गौरतलब है कि simi garewal ने मेरा नाम जोकर, सिद्धार्थ, कर्ज, चलते चलते, तीन देवियां जैसी कई फिल्मों में काम किया। वहीं उन्होंने एक शो भी होस्ट किया, जिसमें रतन टाटा भी शिरकत कर चुके हैं। वहीं उन्होंने खुद बताया कि उन्हें चार बार प्यार हुआ, शादी तक बात पहुंचते पहुंचते रह गई। पर्सनल लाइफ की बात करें तो simi garewal ने पहली शादी रवि मोहन से की थी। कहा जाता है कि तीन महीने के लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप के बाद दोनों ने शादी करने का फैसला किया था, लेकिन उन्नीस सौ उन्यासी में उनका तलाक हो गया। इसके बाद उन्होंने शादी नहीं की। हालांकि उनकी मंसूर अली खान पटौदी को डेट करने की भी खबरें आईं, लेकिन शादी तक बात नहीं पहुंची।